ओम नमः शिवाय, जय माता रानी। दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel vrat tyohar totke। मैं हूं आपके साथ रिमझिम शर्मा। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपके साथ वट सावित्री व्रत की कथा सुनाने जा रही हूं। दोस्तों, वट सावित्री व्रत जो कि ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष की जो अमावस्या तिथि होती है, इस दिन मनाई जाती है। खास तौर पर जो पारंपरिक रूप से ये व्रत मनाया जाता है, जो कि पौराणिक मान्यताओं के हिसाब से मनाया जाता है, वो ये व्रत सुहागन महिलाओं के लिए है। जो वट सावित्री का व्रत है, वो व्रत ऐसा व्रत है जिस प्रकार से हम हरतालिका तीज व्रत करते हैं, करवा चौथ का व्रत करते हैं, उसी प्रकार से वट सावित्री व्रत सुहागन महिलाएं अपने पति की लंबी आयु के लिए धारण करती हैं। इस व्रत को लेकर सुहागन महिलाओं में बहुत ही उत्साह रहता है। दोस्तों, शास्त्रों में जो वर्णित है उसके हिसाब से यह व्रत पुरुष को नहीं करना चाहिए, विधवा स्त्रियां नहीं कर सकते इस व्रत को, कुंवारी कन्याओं की भी इस व्रत को करने की मनाही है। सिर्फ सौभाग्यवती स्त्रियों को एकमात्र रूप से ऐसा बताया गया है कि यह व्रत करना चाहिए। इस व्रत की करने के प्रभाव से पति की अकाल मृत्यु तक नहीं होती, स्त्री के वैधव्य योग का निवारण हो जाता है, सुख सौभाग्य और धन धान्य की प्राप्ति होती है, साथ ही आजीवन पति सुख प्राप्त होता है। दोस्तों, जो भी स्त्रियां वट सावित्री का व्रत धारण कर रही हैं, उनके लिए कथा को सुनना, कथा श्रवण बहुत ही अनिवार्य बताया गया है पूर्ण फलों की प्राप्ति के लिए। तो वट सावित्री व्रत साल 2023 में हम मना रहे हैं 19 मई को। इस दिन जो पूजा का शुभ मुहूर्त है वो मैंने आपके साथ शेयर किया हुआ है। अगर आप किसी कारणवश कथा स्वयं नहीं पढ़ पाते हैं तो इस वीडियो को सुन सकते हैं आप। इस वीडियो को सुनकर भी आपको उतना ही फल मिलेगा जितना आप स्वयं कथा पढ़ते हैं, क्योंकि कथा श्रवण का भी उतना ही महत्व होता है। दोस्तों, vat savitri vrat katha प्राचीन काल की बात है। मद्रदेश में अश्वपति नाम के परम ज्ञानी राजा थे। उनकी दीर्घकाल तक संतान न होने के कारण दुखी हुए राजा ने अपने राज्य के सभी विद्वान ज्योतिषी, ब्राह्मण पुरोहित को आमंत्रित कर एकत्रित किया। सबका यथा योग्य सत्कार कर कहा कि हे भविष्यदर्शी विद्वान विप्रों, आप सब गणना कर ये बताने की कृपा करें कि मेरे भाग्य में कोई संतान है या नहीं। तत्काल राजा के प्रश्न का उत्तर देने के लिए विद्वान ज्योतिषियों ने अपनी अपनी ज्योतिष गणनाएं प्रारंभ कर दी। कुछ समय तक सब गंभीर होकर राजा की ओर देखने लगे।
राजा ने कहा, आप लोग संकोच त्याग कर सच्ची बात कहिए। ज्योतिष बोले, हे राजन, आपके प्रश्न का उत्तर प्रसन्नता बढ़ाने वाला नहीं है, फिर सत्य को छिपाना नहीं है, आपको बता ही देना है। आपके एक अत्यंत रूपवान, बुद्धिमान, धर्मपरायण कन्या उत्पन्न होगी। इसके अतिरिक्त वो भी अपने विवाह के एक वर्ष बाद विधवा हो जाएगी। यही विधि का विधान है। ज्योतिषियों की भविष्यवाणी सुनकर राजा बहुत दुखी हुए। वे कन्या और अपने राज्य की भविष्य की चिंता में बहुत दुखी हो गए। कालांतर में राजा के घर एक कन्या उत्पन्न हुई। वो समयानुसार बचपन व्यतीत कर युवा हुई और विवाह योग्य आयु की हो गई। राजा अपनी कन्या के विवाह का परिणाम सोचकर भी दुखी हो गए। वो ये विचारने लगे कि कुछ बचाव का प्रयास किया जाए। ऐसा सोचते सोचते दैव प्रेरणा से राजा को नारद जी का स्मरण हो आया। धर्मात्मा राजा ने आह्वान कर नारद जी को बुलाया और सारी बातें बता दी। नारद जी कुछ पल विचार कर बोले, हे राजन, तुम अपनी कन्या के विवाह का दायित्व उसी पर छोड़ दो। तुम अपनी कन्या से कहो कि वह अपने लिए स्वयं ही कोई योग्य वर तलाश ले। तुम्हारी कन्या जिस युवक को अपने भावी पति के रूप में तुम्हारे सामने प्रस्तुत करे, तुम उसी के साथ अपनी कन्या का पूर्ण शास्त्रोक्त विधि से विवाह कर दो। राजा ने अपनी कन्या सावित्री को बुलाया और नारद जी की बातें बताकर पूछा, हे पुत्री सावित्री, तुम कहो, तुम्हारा क्या विचार है? सावित्री बोली, हे पिताजी, मैं नारद जी का आदेश का प्रसन्नता पूर्वक पालन करूंगी। राजा को कुछ सांत्वना प्राप्त हुई। अब राजपुत्री सावित्री ने सखी सहेलियों, दास दासियों और अनुचरों सहित भावी पति के योग्य व्यक्ति को ढूंढने में भ्रमण करना प्रारंभ कर दिया। अनेकों नगर, वन, प्रांत पार कर सावित्री एक छोटे से रमणीक जंगल में पहुंची। वहां पहुंचकर सावित्री ने अपना रथ रुकवाया। कुछ देर प्रकृति की सुंदरता निहारने के बाद सावित्री विश्राम करने लगी। आंख खुलने पर एक वृक्ष की डाल पर बैठकर कुल्हाड़ी से लकड़ी काटता एक सुंदर बलिष्ठ गौर वर्ण का युवक दिख पड़ा। उस युवक को देखकर सावित्री का ध्यान उस युवक के चेहरे के भाव, मुखाकृति और स्वभाव का अध्ययन करती रही। युवक का मौन निरीक्षण करते हुए काफी समय व्यतीत करने के बाद सावित्री ने अपने अनुचरों द्वारा उस युवक को बुलवा भेजा। सावित्री द्वारा बुलाए जाने पर सत्यवान उसके पास आ पहुंचा। सावित्री द्वारा परिचय पूछे जाने पर सत्यवान ने कहा, हे राजकुमारी, मैं एक दरिद्रता प्रभावित कुलीन युवक हूँ। इसी जंगल में रहता हूँ। मेरे साथ मेरे माता-पिता भी रहते हैं। वे अंधे हैं। मैं जंगल की लकड़ी काटकर बाजार में बेचता हूँ। इसी से हम तीनों प्राणियों का जीवन निर्वाह होता है। मेरा नाम सत्यवान है। आप कहिए, मैं आपकी क्या सेवा करूं? उस सत्यवान नामक युवक की शालीनता, शिष्टता और स्पष्टवादिता से सावित्री बड़ी प्रभावित हुई।
उसने युवक के गुणों से प्रभावित होकर उससे विवाह करने का निश्चय किया। ऐसा निर्णय लेते ही सावित्री ने युवक से शांत गंभीर स्वर में विनम्रता पूर्वक विवाह का प्रस्ताव रखा। सावित्री का प्रस्ताव सुनकर सत्यवान ने कोमल नम्र स्वर में कहा कि हे राजकुमारी, मेरे साथ विवाह करना आपके लिए उचित नहीं है। मेरे साथ ही आप भी दुखों और संकटों में घिर जाएंगी। इसके बाद सावित्री बार बार विवाह का आग्रह करने लगी। सत्यवान तरह तरह से समझाता रहा, लेकिन सावित्री के हठ पर सत्यवान ने कहा, समीप ही मेरी कुटिया है, वहां मेरे माता पिता हैं, आप उनके पास चलें, अच्छा हो यह बात उनके सामने हो। सत्यवान के प्रस्ताव से उत्साहित होकर सावित्री उसकी कुटिया में गईं। वहां सत्यवान के अंधे माता पिता ने भी सावित्री को हर तरह से समझाया, पर सावित्री ने अपनी ओर से उन्हें तरह तरह से आश्वस्त कर विवाह की स्वीकृति प्राप्त करने में सफलता प्राप्त कर ली। सत्यवान ने भी विवाह के लिए स्वीकृति दे दी। सत्यवान की कुटिया से लौटकर सावित्री अपने पिता के पास पहुंची और संपूर्ण वृतांत बता दिया। सावित्री अपने पिता से वार्तालाप कर ही रही थी कि उसी समय नारद जी आ पहुंचे। वो बोले, तुमने अपना पति किसे चुना है? इस पर सावित्री ने पुनः सारी बातें नारद जी के सामने भी दोहरा दी। नारद जी बोले, सत्यवान एक गुणवान, रूपवान, सदाचारी, सज्जन युवक है, परंतु विवाह के एक वर्ष बाद ही उसकी मृत्यु हो जाएगी। इसीलिए हे सावित्री, तुम अपने लिए पुनः किसी अन्य व्यक्ति को चुनो। सत्यवान अल्प आयु है। नारद जी की बात सुनकर सावित्री बोली, हे नारद जी, दैव भय से मैं धर्म विमुख नहीं हो सकती हूँ। हिंदू नारी जीवन में एक बार पति का चुनाव करती है। मैं सत्यवान को अपना पति चुन चुकी हूँ, अब वचन भंग का पातक नहीं करूंगी। नारद जी ने और सावित्री के पिता ने उसे तरह तरह से समझाया, पर सावित्री सत्यवान से ही विवाह करने पर दृढ़ रही। तो नारद जी ने कहा, तुम्हारा कल्याण हो, जीवन सुखी हो। नारद जी आशीर्वाद देकर विदा हो गए। सावित्री की इच्छा अनुसार उसके पिता ने उसका विवाह सत्यवान से करा दिया। सावित्री को ज्ञात था कि एक वर्ष बाद उसके पति की मृत्यु हो जाएगी। ऐसे में यदि शंकर जी को प्रसन्न कर लिया जाए तो विधि के विधान पर भी विजय पाई जा सकती है, क्योंकि शंकर जी के विषय में प्रसिद्ध है। ही कठिन कुअंक भाल के भावहु मेट सकहि त्रिपुरारी, अर्थात शंकर जी में शक्ति है कि विधाता के विधान को भी बदल सकते हैं। अतएव सब प्रकार से निश्चय कर सावित्री भक्तिपूर्वक शंकर भगवान की आराधना करने लगी।
सत्यवान के लिए सावित्री पूर्ण मनोयोग से शिव जी की आराधना करती रही। जब सत्यवान की आयु के केवल सात दिन ही शेष रह गए तो सावित्री और तीव्रता से कठिन व्रत उपवास कर भगवान को प्रसन्न करने में लग गई। अतः सावित्री की भक्ति से प्रसन्न होकर भगवान शंकर उसके सामने प्रकट हुए और बोले, मैं तुम्हारी भक्ति से प्रसन्न हूँ, मुझसे मनवांछित वर मांग लो। सावित्री बोली, भगवान मेरे पति की आयु के दो ही दिन शेष हैं, कृपया उनकी जीवन रक्षा की युक्ति बताएं। भगवान शंकर बोले, कल ज्येष्ठ की अमावस्या के दिन भक्तिपूर्वक वटवृक्ष की पूजा करने से तुम्हारी मनोकामना पूरी होगी। सावित्री ने वटवृक्ष की भक्तिपूर्वक पूजा की और रात्रि जागरण किया। दूसरे दिन प्रातःकाल जब सत्यवान जंगल में लकड़ी काटने जाने लगा तो भी सावित्री उसके साथ चलने की हठ करने लगी। किसी प्रकार सास ससुर को राजी कर सावित्री ने पति को भी मना लिया और उसके साथ जंगल में स्वयं भी गई। लकड़ी काटने के लिए सत्यवान एक वृक्ष पर चढ़ा। एक डाल को काटने के लिए कुल्हाड़ी चलाते ही सत्यवान का सिर दर्द करने लगा। वह वृक्ष से नीचे उतर आया और सावित्री से बोला, मेरे सिर में पीड़ा हो रही है, मैं आराम करना चाहता हूँ। पतिव्रता धर्मपरायणा सावित्री चिंतित होने लगी। सत्यवान कुछ ही देर में मूर्छित होकर अचेत हो गया। तभी सावित्री ने अपने सम्मुख एक दिव्य पुरुष को देखा। उस दिव्य पुरुष को देखकर सावित्री ने पूछा, आप कौन हैं? उसने उत्तर दिया, मैं यमराज हूँ, तुम्हारे पति की आयु समाप्त हो चुकी है, मैं उसके प्राण लेने आया हूँ। अपनी बात समाप्त कर यमराज ने सावित्री की गोद में अचेत पड़े सत्यवान के प्राण लेकर प्रस्थान किया। सावित्री भी यमराज के पीछे पीछे चल पड़ी। यमराज ने सावित्री को अपने पीछे आने से बार बार मना किया, पर सावित्री नहीं मानी। जब वो यमराज के पीछे चलती हुई बहुत दूर आ गई तो उससे अपना पीछा छुड़ाने का विचार किया। यमराज बोले, अपने पति को प्राण दान देने के अतिरिक्त कोई अन्य तीन वर मांग लो और लौट जाओ। इस पर सावित्री ने कहा, हे धर्मराज, मेरे अंधे सास ससुर फिर से नेत्रवान हो जाए। धर्मराज एवमस्तु कह दिए। सावित्री ने अपने सास ससुर का खोया राज्य लौटाने की प्रार्थना की। धर्मराज ने इसे भी स्वीकार किया। तो अंत में सावित्री ने तीसरा वर मांगा कि वह पुत्रवती हो जावे। धर्मराज ने तीसरा वर भी स्वीकार कर लिया। वरदान देकर धर्मराज शीघ्रता से आगे बढ़े। कुछ दूर जाने के बाद धर्मराज ने पीछे मुड़कर देखा तो पाया कि सावित्री अभी भी पीछे पीछे चली आ रही हैं। इस पर क्रोधित होकर धर्मराज बोले, मैंने तुम्हारे तीनों वर स्वीकार कर लिए, तुम फिर मेरे पीछे पीछे क्यों आ रही हो? सावित्री बोली, भगवान, आपने मुझे पुत्रवती होने का वर दिया है, फिर आप मेरे पति के प्राण लेकर जा रहे हैं। पति के बिना मैं पुत्रवती कैसे बनूंगी?
सावित्री का तर्क सुनकर और अपने वरदान देने की गलती का अनुभव कर धर्मराज बौखला गए। पुनः संयत होकर बोले, सावित्री, बड़ी चतुरता से तूने मुझे धर्म संकट में डाला है। जाओ, वरदान असत्य नहीं होगा। अपने पति के पास जाओ, तुम्हारे पहुंचते ही सत्यवान जीवित हो उठेगा। सावित्री अपने पति के पास लौटकर आई तो वह जीवित हो उठा। दोनों प्रसन्न होकर घर आए। कुछ समय में यमराज के दोनों वरदान पूरे हो गए। सावित्री के सास ससुर को दिखाई देने लगा। उनका राज्य भी वापस मिल गया। यह सब बड़ सायत अमावस्या के व्रत का प्रभाव था। इस व्रत को सर्वप्रथम सावित्री ने मनाया। अतएव इस व्रत का दूसरा नाम वट सावित्री व्रतम भी हुआ। हे भगवान, जिस प्रकार आपने सावित्री को अटल सुहाग दिया है, वैसे ही सबों को देना जो आपका भक्ति पूर्वक व्रत करे। सावित्री के पिता को पुराने श्राप से मुक्ति प्राप्त हुई। सावित्री के पिता अश्वपति को भी सौ पुत्र प्राप्त हुए और सावित्री सत्यवान के भी सौ पुत्र प्राप्त हुए और दीर्घायु तक वो अपने राज्य को भोगते हुए अंत में बैकुंठ सिधारे। प्रत्येक सौभाग्यवती स्त्री के लिए यह व्रत करना आवश्यक है। तो इस प्रकार से vat savitri vrat katha संपन्न हुई। तो जिस प्रकार आपने सुना इस व्रत का किस प्रकार का महत्व है एक सौभाग्यवती स्त्री के लिए, जिसे सभी सौभाग्यवती स्त्रियों को ज़रूर इसी वजह से इस व्रत को करना चाहिए, पूरे भक्ति भाव से व्रत के संपूर्ण नियमों का पालन करते हुए, तो उन्हें भी भगवान शंकर की कृपा से, सत्यवान सावित्री माता और यमराज की कृपा से अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होगी। तो उम्मीद करती हूँ vat savitri vrat katha आपको पसंद आई होगी। कथा पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसी तरह की जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय माता रानी, हर हर महादेव।